दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें वीडियो कब कब अपलोड करना चाहिए। दोस्तों, हम कोई भी टाइम पर जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका रिज़ल्ट हमें ये मिलता है कि हमारे जो व्यूज़ हैं वो ज़्यादा नहीं मिलते। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ये जान लेना है कि आपके जो सब्सक्राइबर हैं, आपके जो व्यूअर्स हैं, वो कौन से टाइम पर यूट्यूब पर एक्टिव होते हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है वो काम कैसे करता है। दोस्तों, एक साल पहले की अगर हम बात करते हैं तो होता क्या था कि अगर आप कोई वीडियो पोस्ट करते हो, दोस्तों मान लीजिए आपने रात में 12 बजे अपना वीडियो एक पोस्ट कर दिया, तो दोस्तों होता क्या है कि हमारे जो व्यूवर्स और सब्सक्राइबर होते हैं वो रात के 12 बजे तो सारे व्यूवर्स तो नहीं जागते हैं, लगभग सभी व्यूवर्स सो गए होते हैं, तो उस टाइम हमारे उस वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिलते थे। पर होता क्या था, जैसे ही मॉर्निंग होता था तो उनको नोटिफिकेशन चले जाता था और उस पर क्लिक करके वो वो वीडियो देख लेते थे और उनको व्यू मिल जाता था। तो दोस्तों, जो पहले के जो एल्गोरिदम थे वो 24 घंटे आपके वीडियो को वॉच करते थे। वॉच करने के बाद 24 घंटे में अगर आपके व्यूज़ अच्छे हैं, आपका वॉच टाइम अगर अच्छा है, तो आपके उस वीडियो को काफ़ी लोगों तक यूट्यूब पहुंचाता था। पर दोस्तों अब क्या होता है, अब यूट्यूब ने क्या किया है कि आप मान लीजिए कोई वीडियो अपलोड करते हो तो सिर्फ एक घंटे तक ही वो वीडियो को वॉच कर सकता है। एक घंटे ही उस वीडियो पर वॉच करता है कि आपके व्यूज़ कितने जा रहे हैं, वॉच टाइम कितना जा रहा है, और उस ये सब होने के बाद तब यूट्यूब आपका जो वीडियो है उसे लोगों तक पहुंचाना चाहिए या नहीं पहुंचाना चाहिए। एक घंटे में वो एनालाइज करता है कि इनके वीडियो में कंटेंट अच्छे हैं या नहीं। अगर आपके व्यूज़ अच्छे जा रहे हैं, वॉच टाइम अच्छा जा रहा है, तो वीडियो तो यूट्यूब को लगता है कि आपका जो कंटेंट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आपकी उस वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करता है। दोस्तों, जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो आप वाई टी स्टूडियो में जाके आप देख सकते हो कि वीडियो के ठीक नीचे आपको चार ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। पहले हो, पहला जो ऑप्शन होता है रैंकिंग व्यू वन टू टेन, मतलब आपके दस वीडियो के साथ वो कंपेयर करता है और फिर आपको बताता है कि आपका जो वीडियो अभी अपलोड हुआ है वो कौन से रैंक कर रहा है। जो दूसरा जो दूसरा ऑप्शन होता है वो आपके व्यूज़ होते हैं, मतलब उस वीडियो पर अब तक कितने व्यूज़ आ रहे हैं वो काउंट आपको वहाँ पर देखने को मिल जाता है। और जो तीसरा है वो एवरेज ड्यूरेशन। एवरेज ड्यूरेशन मतलब होता है दस लोग ने अगर दो मिनट आपका वीडियो देखा है तो एवरेज ड्यूरेशन दो मिनट दिखाएगा। और जो हमारा लास्ट ऑप्शन दिख रहा है वो है वॉच टाइम मिनट, मतलब आपके वीडियो कितने टाइम तक लोग देख रहे हैं। ये चार ऑप्शन अगर आपका ग्रीन टिक होता है तो आपके उस वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ मिल जाएंगे। अगर ये चारों में से किसी भी टिक, कोई भी ग्रीन कलर का टिक नहीं होता तो मतलब आपकी वीडियो में कुछ ना कुछ कमी है। मान लीजिए आपके व्यूज़ पर ग्रीन टिक नहीं जा रहा है, मतलब आपके जो व्यूवर्स हैं वो ज़्यादा लोग आपके उस वीडियो को व्यू नहीं कर रहे हैं।
तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि आपके जो व्यूवर्स है, सब्सक्राइबर है, वो कब एक्टिव है वो पता लगाना, क्योंकि अगर वो एक्टिव वो पता चल जाएगा ना आपको तो आप उसी टाइम पर अपने वीडियो को अपलोड कीजिए। अपलोड उसी टाइम पर अगर आप अपने वीडियो को अपलोड करोगे तो आपके व्यूज़ जो व्यूवर्स हैं वो ज़रूर से आपके वीडियो को देखेंगे। अगर आपके व्यूवर्स आपके वीडियो को देखते हैं, अगर अच्छा खासा आपका वॉच टाइम जाता है तो ऑटोमेटिकली जो यूट्यूब है वो ऑटोमेटिकली 100, 200, 500 लोगों तक आपके वीडियो को पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम बताते हैं कि आपको पता कैसे करना है कि आपके व्यूवर्स या फिर सब्सक्राइबर कब कब एक्टिव होते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको हम अपने लैपटॉप पर लेके चलते हैं। अगर आप मोबाइल पर देखना चाहते हो तो डेस्कटॉप साइट करके आप उस पर भी देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखा देते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप अपने यूट्यूब को लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ साइड में आपको जो लोगो आपका दिख रहा होगा उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको यूट्यूब स्टूडियो के ऊपर क्लिक करके यूट्यूब स्टूडियो में चले जाना है। यहाँ पर वो पेज ओपन हो रहा है। यहाँ पर ये पेज ओपन हो चुका है। तो यहाँ साइड में आप देख सकते हैं कि आपको बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारा फोर्थ ऑप्शन देखने को मिल रहा है एनालिटिक्स, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको ऊपर चार ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। ये ओवरव्यू, रीच, एंगेजमेंट, ऑडियंस और रिवेन्यू। तो आपको अगर देखना है कि ऑडियंस कब कब एक्टिव होती हैं तो आपको जो ये ऑडियंस का ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है when your viewers are on YouTube, और यहाँ पर आपको कुछ चार्ट दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग डेज़ के नाम दिए गए हैं, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Fri-, Thursday, Friday and Saturday. जो हमारे वीक में जो डेज़ आते हैं वो सारे के सारे डेज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जा रहा है। और यहाँ साइड में आप देख सकते हैं twelve A M, six A M और ट्वेल्व पी एम और सिक्स पी एम, ये चार कैटेगरीज यहाँ पर दी गई है। तो अब मान लीजिए कि मुझे अपलोड करना है वीडियो, मान लीजिए आज संडे है और मुझे संडे को वीडियो अपना अपलोड करना है, तो मैं कौन से टाइम पे अपलोड करूँगा। तो यहाँ पर पहले आपको संडे का ग्राफिक देख लेना है कि आ, हमारे जो ऑडियंस है वो कब कब ऑनलाइन आ रहे हैं। तो जो एकदम लाइट है, लाइट का मतलब होता है कि उस टाइम आपके ऑडियंस एक्टिव नहीं है। जहाँ पर सबसे ज़्यादा डार्क हो रहा है वहाँ पर आपके ऑडियंस एक्टिव हैं। संडे में रात के नौ बजे मेरे सबसे ज़्यादा ऑडियंस एक्टिव होते हैं।
यहाँ आफ्टरनून में भी एक्टिव होते हैं, पर देखिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे मॉर्निंग में कोई भी ज़्यादा एक्टिव नहीं दिखा रहा है। मतलब यहाँ पर जो भी ऑडियंस है मेरे, वो करीब करीब 12 बजे के बाद से जो मेरे ऑडियंस है वो एक्टिव रहना शुरू कर देते हैं। और अगर बात करें 9 बजे, तो 9 बजे सबसे ज़्यादा व्यूवर्स, सब्सक्राइबर जो मेरे व्यूवर्स हैं वो सबसे ज़्यादा 9 बजे ही एक्टिव होते हैं। तो मैं क्या करूँगा, संडे के दिन में 9 बजे ही अपने वीडियो को अपलोड करूँगा। इससे होगा ये कि हमारे जो जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँगा वैसे ही जो मेरे व्यूवर्स होंगे वो हमारे उस वीडियो को व्यू ज़रूर करेंगे, उससे हमारा जो व्यू रहेगा वो बढ़ेगा। वैसे उसे अगर हम बात करते हैं मंडे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मंडे में करीब करीब 12 बजे से लेके रात के 10 बजे तक मेरे जो ऑडियंस हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं वो एक्टिव रहते हैं। तो मंडे में मुझे इतना टेंशन नहीं रहता है। मंडे में मैं 12 बजे से लेके 6 बजे के बीच में कभी भी वीडियो को अपलोड कर सकता हूँ। अगर वही मैं ट्यूसडे की बात करूँ तो ट्यूसडे में आप देख रहे हैं यहाँ पर दो टाइम पे बहुत ज़्यादा डार्क हो रहा है, एक 8 बजे और एक 9 बजे। यहाँ पर देखिए लिख के भी आ रहा है very many of your viewers are on YouTube, मतलब 8 और 9 बजे के आसपास ट्यूसडे के दिन रात के आठ, आठ बजे और 9 बजे जो मेरे जो ऑडियंस हैं वो एक्टिव इसी टाइम पर होते हैं। तो मैं इस टाइम पर अपने जो वीडियो है उसको डाल सकता हूँ। तो देखिए सारे डेज़ का अलग-अलग है, आप अपना हर डेट का पहले ये चेक कर लीजिए कि कौन से टाइम पे आपके ऑडियंस आ रहे हैं, कौन से टाइम पे आपके ऑडियंस एक्टिव हो रहे हैं, तो आप उसी टाइम पर ही अपने वीडियो को अपलोड कीजिए। तो उससे डेफिनेटली आपके वीडियो पर व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा आने लगेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए।